तो एक बार फिर से मुनावर फारुकी और एलवी शादफ के बीच में क्रिकेट मैच होने वाला है और इस बार यही दोनों नहीं बलकि फुकरा इंसान और हर्ष बेनिवाल भी होने वाले हैं और यह सबी अपने अपनी टीम के कैप्टेंस होंगे यह एक पूरा टूर्नामेंट होने वाला है जिसका नाम है एंटर्टेंवेंट क्रिकेट लिग और इसके इवेंट में बताया कि एलवी शादफ की टीम का नाम होगा हर्यानवी हंटर्स और मुनावर फारुकी ने बताया कि उनकी टीम का नाम होगा मुंबाई बाकि आप सबको याद होगा कि लाश टाइम जब Elvish आदव ISPL के मैच में मुनावर फारुकी से गले मिले थे तो बहुती बड़ी कॉंट्रोवर्सी हो गई थी और इस बार फिर से मुनावर फारुकी Elvish आदव से मिले और वहां से Elvish आ रहे थे, आप से हाथ मिला रहे थे तो आपके फैंस बहुत जादा हो गए थे, Elvish इस चीज को लेकर कि आपके मुनावर से हाथ मिला है अब ये फैंस के रिवेंच पर आप दोनों क्या कहना चाहोगे क्या Elvish आप दोनों के बाद फुक्रा इंसान भी आने माले इसी चीज में? Guys, can we move on from this question, please? This is not about the ECL. ECL only, we cannot relate to ECL, because this is the first season of the ECL. This is the first season of ECL, so your question is... Yes, but I am talking about fans, but that's... No, I don't want this, I think... I believe that fans love their content creators, their stars, any star, whatever you like And also fans love, and the competition goes under the fans That's a very clear thing We have to watch Khan's, Salman Khan, Shahrukh Khan, Aamir Khan And maybe also his fans are faced with Akshay Kumar So sometimes, I am a guy like a Indian team, so if there is IPL One of the members of a Mumbai Indians or a RCB, they fight for the same time, right? और फिर साथ में Rohit Sharma and Kohli open कर रहे है तो इस तरह कि एक जब competition होता है तो दोनों साइट से मुझे comment में जरूर बताना और अगर आप मेरी वीडियो पर नए हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब याद से कर देना